परिचय नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त सैम आज हम मानव शरीर के विभिन अंगों के बारे में जानने के लिए यहां आए हैं चलिए इसके बारे में और जानते हैं आओ सीखें मानव शरीर के विभिन अंगों को पहचानना हमारे शरीर की ज्ञानेंद्रियों की प्रमुख विशेश टाएं बताना मानव शरीर का परचय नमस्कार दोस्तों क्या आप में से कोई मुझे मानव शरीर के विभिन अंगों के नाम बता सकता है? बहुत अच्छे! आईए जानते हैं हमारे शरीर के मुख्य अंग हैं सिर, चेहरा, गर्दन, हाथ, पेट और पैर जैसा की हम देख सकते हैं सिर हमारे शरीर का सबसे उपरी भाग है हमें सिर पर बाल भी दिखते हैं शरीर का अगला भाग चेहरा है चेहरे में आख, नाख, जीब और कान होते है चेहरे के नीचे गर्दन होती है जो सिर को बाकी शरीर से जोड़ती है यह सिर को दाएं, बाएं और उपर नीचे घूमने में मदद करती है यह बेलनाकार होती है इसके बाद हम हाथों पर आते हैं यह हमें चीजों को पकड़ने में मदद करते हैं शरीर का एक अन्य अंग है पेट यह एक थैले जैसा होता है जिसमें सभी भोजन सामगरी पाचन के लिए एकत्र होती है और सबसे अंत में हमारे पैर जो हमें सीधा खड़ा होने, चलने, दोडने और खेलने में मदद करते हैं ग्यानेंद्रिया नमस्कार दोस्तों क्या आप जानते हैं कि इन सभी अंगों में कौन सा अंग हमें आसपास की चीजों को देखने में हमारी मदद करता है हाँ, सही यह हमारी आँखें हैं यह ज्यानेंद्रिय का एक प्रकार है हमारे शरीर में मौझूद अन्य ज्यानेंद्रियां हैं कान, नाक, जीब और त्वचा आईए हम इनके बारे में विस्तार से जाने अब हम आँख से शुरू करते हैं आँखों की सहाईता से हम अपने आसपास का सुन्दर संसार देख सकते हैं अब हम कान के बारे में जानते हैं हमारे चहरे के दोनों तरफ एक-एक कान होते हैं कान की सहायता से हम अपने चारों तरफ की ध्वनिया सुन पाते हैं दोस्तों, आईए हम अगली ज्यानेंद्रिय की तरफ बढ़ते हैं हम अपनी नाक की सहायता से विभिन प्रकार की अच्छी और बुरी गंद सूंग सकते हैं हम सब को चॉकलेट खाना पसंद है क्योंकि इसका स्वाद अच्छा होता है लेकिन कौन सी ग्यानेंद्रिय हमें यह बताती है यह ग्यानेंद्रिय हमारी जीब है जो चबाने, निगलने, बात करने और गाना गाने में हमारी सहायता करती है हम अपनी जीब की सहायता से विभिन खाद्यपदार्थों का स्वाद पा सकते हैं दोस्तों, आखिरी ग्यानेंद्रिय है हमारी त्वचा क्या आप जानते हैं कि त्वचा के बिना हम कुछ भी महसूस नहीं कर सकते हैं वास्तव में त्वचा ही शरीर के सभी अंगों को वहन करती है यह शरीर की एक सुरक्षात्मक परत है बाल भी हमारी त्वचा और अंगों की रक्षा करते हैं, जो त्वचा के उपर मौजूद होते हैं प्यारे दोस्तों, अब मैं आपको एक और महत्वपून्ड चीज बताना चाहता हूँ अपने शरीर को साफ और स्वच रखने के लिए हमें रोज नान करना चाहिए इससे हमारे शरीर से जीवानु साफ होते हैं इसी लिए हमारे माता पिता हमें रोज स्नान करने के लिए कहते हैं हमने क्या चर्चा की? इस पार्ठ में हमने सीखा कि शरीर के विभिन अंगों को किस तरह पहटाने? हमने विभिन ग्यानेंद्रियों और उनके कार्यों के बारे में भी सीखा